राधे राधे मित्रों, मैं ज्योति सिंह स्वागत करती हूं आपका आपके अपने YouTube channel Kanha ladies care में। मित्रों, pregnancy का टाइम पीरियड नौ महीने का होता है। इस टाइम को तीन तीन महीनों के हिसाब से तीन हिस्सों में बांटा जा सकता है, जिनको जनरली पहली, दूसरी और तीसरी तिमाही यानी फर्स्ट ट्राइमेस्टर, सेकेंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर कहा जाता है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर के दौरान बेबी पूरी तरह से बन जाता है। बच्चे के शरीर और अंगों को प्रेग्नेंट लेडी महसूस कर सकती है और उसके अंगों को मशीनों की हेल्प से देखा जा सकता है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर के टाइम बच्चे की लंबाई तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर होती है। बच्चे के चारों ओर एक पानी की थैली होती है जिसे एमनियोटिक सैक कहा जाता है। इस थैली में लगभग हंड्रेड सी सी एमनियोटिक लिक्विड भरा रहता है। गर्भाशय में बेबी इसी लिक्विड के अंदर घूमा करता है, पर बच्चे की घूमने की ये क्रिया मां को महसूस नहीं होती। इसी समय बच्चे का चेहरा बनता है, बच्चे की आंखें बंद होती हैं और उसके दोनों कानों को सिर के दोनों तरफ से देखा जा सकता है। बच्चे की नाभि एक कॉर्ड से जुड़ी होती है जिसे नाभि की रक्त वाहिनी कहते हैं। इसके द्वारा बच्चे को मां के ब्लड से भोजन मिलता है और बच्चे का ग्रोथ होता है। एमनियोटिक सेक में एमनियोटिक लिक्विड लगातार बनता रहता है और थैली की दीवारों से रिस कर थैली में ही इकट्ठा होता रहता है। गर्भ में बेबी एमनियोटिक लिक्विड को मुंह से पीता है। यह लिक्विड बेबी के पेट से होता हुआ बेबी के यूरिन के रूप में बाहर भी निकल जाता है। सेकेंड ट्राइमेस्टर का टाइम तीन महीने से छः महीने के बीच का होता है। इस समय के लास्ट तक बच्चे की लंबाई लगभग पैंतीस सेंटीमीटर और वेट लगभग एक किलोग्राम तक हो जाता है। इस ट्राइमेस्टर के दौरान बच्चे का हिलना, हाथ पैर चलाना, अंगूठे को मुंह तक लाना, उंगलियों का विकास और नाखूनों के ऊपर किनारे जैसे अंगों का विकास हो जाता है। इस समय बच्चे की आंखें बंद रहती है और आंखों की पलकें, भौहें और बालों का विकास इसी ट्राइमेस्टर में होता है। बच्चे की स्किन चिकनी होती है और उस पर एक सफ़ेद रंग की परत सी दिखाई देती है जिसे वर्निक्स कहते हैं। यह चिकना पदार्थ खुद बच्चे की त्वचा से ही निकलता है जो एक परत सी बना लेता है। गर्भ में नवजात बच्चे एमनियोटिक फ्लूइड में घूमते रहते हैं। एमनियोटिक फ्लूइड का लगभग एक तिहाई भाग डेली मां के ब्लड सर्कुलेशन के माध्यम से बच्चे के शरीर में जाता है और उतना ही द्रव बनाकर तैयार करता है। गर्भ में शिशु एमनियोटिक लिक्विड को पीता है और पिया हुआ एमनियोटिक लिक्विड बच्चे के पेट से होते हुए यूरिन के द्वारा बाहर निकल जाता है।
थर्ड ट्राइमेस्टर का टाइम छः से नौ महीने के बीच का होता है। इस दौरान garbh me bchche का ग्रोथ पूरी तरह से हो जाता है। इस टाइम तक बेबी माँ की पसलियों तक पहुंच जाता है और उसका हिलना डुलना पहले से कम हो जाता है। इस टाइम बच्चे को प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और फैट की ज़्यादा मात्रा में ज़रूरत होती है, जिसे बेबी माँ की बॉडी से लेता है। बच्चे की शरीर की बोन्स का विकास कैल्शियम से होता है। प्रोटीन से बच्चे के शरीर की मांसपेशियों का, आयरन से खून और फैट से पूरी बॉडी का निर्माण होता है। गर्भावस्था के सात महीने पूरा होने के बाद बच्चे के दिमाग यानी मस्तिष्क का ग्रोथ होता है। बच्चे के मस्तिष्क में अनेक प्रकार के केंद्र होते हैं जो बच्चे के शरीर की कार्य क्षमता को बढ़ाते हैं। बच्चे में सांस लेने के केंद्र मस्तिष्क में विकसित हो जाते हैं, इसलिए सात महीने का पैदा हुआ बेबी जीवित बच सकता है, लेकिन ऐसे लगभग टेन परसेंट बच्चों को खतरा बना रहता है। pregnancy के आठ महीने पूरे होने पर बेबी का लगभग पूरी तरह विकास हो जाता है। इस टाइम पीरियड के दौरान बच्चे के जीवन को लमसम पाँच परसेंट ही खतरा बना रहता है। बच्चे के सिर पर बालों का आना, आँखों का खुलना, पूरे नाखूनों का आना, इसके साथ साथ बच्चे का सिर नीचे माँ के कूल्हों की हड्डी में आकर जम जाता है, जिसे बच्चे का सिर जमना कहते हैं। यह लगभग चौंतीस से छत्तीस सप्ताह के बीच होता है। इस टाइम तक बच्चे के नीचे आ जाने से माँ को सांस लेने की परेशानी नहीं होती। मित्रों, I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही हो। अगर आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर करें। मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलते रहें। धन्यवाद।